चंद्रयान दो चंद्रमा की लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्वपूर्ट पेलोड वय चार सी यानि की आर्बिटर हाई रिजूलिशन कैमरा विश्चु का सबसे बहतरीन कैमरा है जो कि चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रह अब मैं आरुसी जी से निवेधन करूँगा कि वो आप लोगों को इसरो के बर्दमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बता है अभी आपने मिश्चा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लूनार मिशन्स का विवरन अब चलते हैं टूर्द्स चंद्रयान झाल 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 नमस्कार इसरो के इस महा अभियान से जुड़ने के लिए आप साधर आम अंत्रित हैं मैं पद्मदेव मिस्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी सेट के साथ आप सभी को और देश विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं 23 अगस 2023 आज की साम इसरो के वैज्ञानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैज्ञानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रवा के सता पर उतरने के अयतिहासिक पलो को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं जी हाँ इसरो के गौरो पूर इतिहास में एक और अध्याय जुड़ने जा रहा है और आज हम सब लोग इसके साक्षी बनेंगे आप ए सारे विज्वल्स अपने स्क्रीन पर इसरो के मिसन आउपरेशन कॉंपलेक्स यानि मौक से देख रहे हैं जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग और कमान नेटवर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है इस विज्वल्स आपको पावर डिसेंट के काउंट डाउन और उस पत को प्रदर्सित कर रहा है जिस पे चलकर लैंडर आज चंद्रमा के साउथ पोल पे सेफ और सॉफ्ट लैंडिंग करेगा आपको ध्यान दिला दूँ इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग बाईस मिनट दूर है जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आप फिसिल वेबसाइट फेस्बुक ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं अजीयिद करने को इस जिन खरी Treasurylooking च्योने होν common पैस थोड़ी जीयूव मैं देरियदी dont reach बाईसरे показations क्थन थीयूवरी का म की था मैं व्यूटरा बढा02 इंड पर्सेभ इस्ट्राक इस्ट्राक इस्ट्राइब एन अम्मा बंगलूरू करनातका. I, Arushi Seth, and my colleague Dr. Padamdeo Mishra are your hosts for the evening and shall accompany you on the journey of the landing event from power descent start to touchdown. Today we shall be witnessing the final phase of the critical and most technologically challenging mission operations of Chandrayaan 3 wherein the lander module will be making a safe and soft landing on the surface of the moon. These display screens show the countdown to the power descent start as well as the path that will be followed by the lander module. We are 18 minutes away from the commencement of power descent. India is at the brink of creating history as we all await with bated breath to witness the landing on moon's south polar region. God, I'll do all this. Amen. Thank you. I'll do all this. All right. Thank you. कर दो कर दो अक्टूबर दो हजार आठ में पी एसल भी धन्यवाद आरुसी अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोक मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम थके ना हम हारे हमने पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माड्यूल निश्चित तोर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा सभी दर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इस रोके अब तक के सभी लूनर मिशन्स को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इस रोका पहला मून मिशन चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLV राकेट के द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन ने चंद्रमा के सता पर पानी की खोज करके पहले ही तियास रच चुका है यही कारण है कि आज कल विस्व के तमाम अंतरिक्ष बैग्यानिक और स्पेस एजन्सिया चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकतवर राकेट LVM-3 द्वारा सफलता पुरुवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग चार साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LVM-3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिशन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान-2 काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा अब तक चंद्रयान-2 चंद्रमा के लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्तवूर्ड पेलोड OHRC यानि कि आर्बिटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वहत्रीन कैमरा है जो कि चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं ROCG से निवेदन करूँगा कि वो आप लोगों को इसरो के बरतमान मिशन चंद्रयान-3 के बारे में बताएं अभी आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लुनार मिशन का विवरन अब चलते हैं towards Chandrayaan-3 the follow-up mission of Chandrayaan-2 which has been designed to accomplish our mission goals The primary objective of Chandrayaan-3 mission is the demonstration of safe and soft landing on the lunar surface This demonstration is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface Carried on the shoulders of India's heaviest rocket LVM-3 on the 14th of July Chandrayaan-3 was placed in the precise elliptic parking orbit of size 170 by 36,500 km ISRO, in its mission plan of following the incremental trajectory approach carried a total of 5 Earth-bound maneuvers The 5th apogee racing maneuver which took place on the 25th of July placed the spacecraft in an orbit of 250 by 1,27,000 km At the early hours of 1 August, the Translunar injection was carried out after which the composite module began the final leg of its long journey of nearly 384,000 km for its rendezvous with the Moon The TLI was a key step in the mission enabling the spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the Moon An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the Translunar injection Yes, the Translunar injection is a very useful for any interplanetary mission अपोचाया गया 5.5.2023 को Lunar Arbit Inserction के द्वारा चंद्रयान-3 को 160 km के Periloon और 18,000 km के Apo-Loon के साथ चंद्रमा के elliptical orbit में स्थापित कर दिया गया TLI के तरह LOI भी एक बहुत जटिल आपरेशन होता है इसमें हमें यह ध्यान देना अवस्यक होता है कि उपग्रह के बेगमान को एक निश्चित बिंदू से घटाया जा सके अन्य था उपग्रह चंद्रमा के प्रभाव छित्र से बाहर निकल जाएगा LOI के सफलता पुर्वक परिचालन के बाद चंद्रयान 3 की कक्षा को चार बार और परिवर्तित किया गया इस दौरान चंद्रमा के अधिक्तम उचाई को घटा कर एक सो साट किलो मीटर कर दिया गया इस पूरी प्रक्रिया में प्रपल्सन माडियूल का लगभग साट सो पच्पन किलो ग्राम इधन का उप्योग हुआ और चंद्रयान 3 के बेगमान को लगभग आठ सो पचास मीटर प्रसेकंड कम कर दिया गया लैंडर माडियूल को लगभग 150 किलो मीटर के सरकुलर आर्बिट में स्थापित करने के बाद 17 अगस 2023 को प्रपल्सन माडियूल से अलग कर दिया गया पुनह लैंडर मॉडल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा 150 किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट से घटा कर 25 गुडे 130 किलो मिटर के एलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो थ्रटेवल थ्रस्टर्स पावर डिसेंट के समय किसी भी चुनुपती का सामना कर सके लैंडर मॉडुल इस आर्बिट में चार दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा ताकि इसके सभी सबसिस्टम को पावर डिसेंट से पहले कारयात्मक रूफ से वेरिफाई और वैलिडेट किया जा सके इस दोरान चंद्रयान दो और लैंडर मॉडुल की आपस में बाचित भी हो चुकी है और संचेप में अब तक की यात्रा की बात करें तो लैंडर मॉडुल अब तक 21 बार प्रतिवी के और लगभग 120 बार चंद्रमा का चक्कर लगा चुका है और इस पूरी यात्रा में लगभग 55 लाग किलो मेटर की यात्रा भी पूरी कर चुका है अब तक के इस पूरे अभियान में यह भी सुनिश्चत किया गया कि सारे आर्बिट मैनुर्स इस प्रकार किये जाएं कि लैंडिंग साइट पावर डिसेंट के सुरुवाद से ही लैंडर के आर्बिटल प्लेन में बना रहे हैं. कि अब दूरे यह झाला हैं. यह वह पलब दार्बिट लॉफ्सेंट कि ले दे लिए ल्गाद इस पार्डे लिए पावर डिसेंट. मैं यह रशुलिट इस पिर अवर बनाद रावर देसेंट. The demonstration of soft landing on the Moon's surface is no ordinary feat due to the innumerable challenges and complexities involved. The lander velocity has to be killed from nearly 6,048 km per hour without any aid from the thin and tenuous Moon's atmosphere. The lunar dust at the time of landing and the craters and boulders scattered over the Moon's surface make it further complicated to achieve this. The new and improved Chandrayaan-3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter. With several software improvements provisioned for full-level redundancies, a plethora of special tests, namely the integrated hot test, integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module. The success of these tests has provided great confidence in the performance of all the onboard sensors, propulsion system and associated guidance, control and navigation algorithms. The key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance. The largely unexplored south pole of the Moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers. Apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan-1 and Chandrayaan-2, the Chandrayaan-3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world. Let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan-3 mission. चंद्रयान थ्री का मिसन प्लान लगभग लगभग चंद्रयान 2 के तरह ही बनाया गया है यहां यह भी सुनिश्चित किया गया है कि चंद्रयान 3 को रॉकेट से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकट्तम कक्षा में स्थापित होने तक सारी गत्विदियां चंद्रयान 2 के तरह ही हो और अब हम यह कह सकते हैं कि यह प्लान पूरी तरह से सत प्रतिसत सफल रहा हलाकि लैंडर माडूल के सेंसर्स और प्रपल्सन सिस्टम को इस तरह से मजबूत किया गया है कि लैंडर पावर डिसेंट के समय किसी भी आपदा से बाहर आ करके मिसन के मुख्य देश्य को पूरा कर सके इस क्रम में लैंडर के मुख्य सेंसर्स कारा, लासा, लेच बीसी, ल्डीवी और लेच डैक का कार्यात्मक परिक्षड भी किया जा चुका है LDV जो की पूर्णतह स्वदेसी तकनीकी से बनाया गया एक नया सेंसर है, इसका मुख्य कार, लैंडर के विलासिटी को तीनों अक्षों में कम्प्यूट करना है पावर डिसेंट के दौरान, लैंडर के सटीक पोजीशन और विलासिटी का ग्यान होना बहुत ही आवस्यक है लिराप यानि लेजर इनर्सियल रिफरेंसिंग और एक्सिलोरोमीटर पैकेज, इस कारे को पावर डिसेंट के दौरान बख्वूवी निभाएगा ट्रजिक्ट्री जनरेशन, जो कि चंद्रयान थ्री मिसन के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर आर्बिट मैनिवर के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि लैंडर की मिसन अबजेक्टिव को ना बदले इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूं कि आर्बिट डिटर्मिनेशन जो कि उपग्रह के पोजीशन और विलोस्टी को बहुत ही एकुरूइटली बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल कमपुटेशन और एस्टिमेशन होता है यहाँ यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि चंद्रयान 2 का ओय चार सी पेलोड अब तक काफी उचे अस्तर का डैम प्रदान किया है जिसके फल सुरूप लैंडिंग साइट के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे 2.4 किलो मेटर कर दिया गया है जो कि पावर डिसंट के दौरान साफ्ट लैंडिंग कराने में काफी सहाइक सिद्ध होगा अपार्ट फ्रम दे सेंसर्स, चंद्रयान 3 इस एक्विप्ट विद दे स्वीट आफ सोफिस्टिकेट पेलोड इंस्रूमेंट लाओ चंद्रयान 1 औचंद्रयान 2 औड़ अप्टर वाजब लैंज ए सेंसिंग दे सिद्ध धावमून औव इकली इंपोरन के बविद एक गन्दट स्वीट के विद दे सेंसिंग लैंट oserface. The two spectroscopes on rover APXS and LIBs will actively measure the surface elemental abundances at the landing location and surrounding area. The lander carries a seismometer ilsa that can sense impact events and lunar quakes. The thermal probe chast will measure the temperature profile and thermal conductivity of moon's regolith. The ramba payload will carry out lunar ionosphere इ। यूरी ठाधर अर्वेह इचर चेह सब्काफ आपिसेदिते नहीं को अपिसे प्रॉटी ओ्रॉतितो. The propulsion module is not been left behind a new brain and an experimental shape payload has been added to it as a value addition. It will help in understanding the nature and characteristics of water rich planets and will also aid in the future study of potentially habitable exoplanets. We are minutes away from the start of Power Descent. The entire Power Descent shall be carried out by the Onboard Autonomous Landing Sequencer or ALS with a series of instructions pre-loaded to the lander module. These instructions include the commands to be executed, data to be collected and analyzed and decisions to be made and executed autonomously throughout the Power Descent. Yes, now we are very close to Power Descent. We have told you that Power Descent is about four steps. First of all comes the Rough Breaking Phase, which will less percent of the lander's height by the distance of 30 kilometers and the distance of 10.4 kilometers will be taken by 7.4 kilometers and the demand will be taken by this plan. This is the maximum temperature of the lander's height by 13.5 kilometers and the distance of 11.5 kilometers will go to 3.5 meters per second. हो जाएगा. The preparation for today's event had started 48 hours before wherein various pre-selections and uplinking of parameters for the autonomous landing sequence were carried out. The whole descent is divided into four phases, the rough braking phase, the attitude hold phase, fine braking phase and the local navigation phase or the terminal descent phase. जी हाँ, attitude hold phase, जो की power descent का दूसरा चरण है, एक बहुत ही महत्तोपूड phase है. इस 10 second के small duration के दवरान, lander के दो महत्तोपूड sensor, कारा और लासा, lander की उचाई की गड़ना करेंगे. इस phase के पूरा होते ही, lander चंद्रमा के सतह से कुल 6.8 किलोमेटर की उचाईब पर होगा. During the rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers at the end of rough braking. Currently, we can see the scientists are analyzing the lander data. जी हाँ, हमें देख सकते हैं कि Mission Operation Complex रूप में बैठे सभी वैग्यानिक यह जो भी डेटा देख रहे हैं, वो Deep Space Network Ideation 32 के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है. और अगर हम आप बात करें, पावर डिसेंट के तीसरे चरण का जो की fine breaking phase होगा, जिसमें landing side से just 800 meter की उचाई पर vertically होगा, इस चरण को पूरा होने में लगभग तीन मिनट लगेंगे और इस चरण के पूरा होते ही, लाइंडर की velocity लगभग लगभग सुनने हो जाएगे. The scientists here at ISTRAC are glued to their systems, analyzing all sorts of complex data. We are very close to the power descent, to the start of the power descent phase. जी हाँ, अगर हम अब बात करें power descent के चौथे और अंतिम चरण का, जो की local navigation phase या terminal descent phase भी कहा जाता है, इस दौरान, लैंडर के दो इंजन बंद कर दिये जाएंगे, और लैंडर के sensor द्वारा इसके height और velocity की गड़ना, inertial navigation को भेज दिया जाएगा. इस दौरान, लैंडर 150 मीटर की उचाई को प्राप्ट करने के बाद, खुल 131 सेकेंड लगाएगा, इस पड़ाव पे आने के बाद, पुनह लैंडर 22 सेकेंड के लिए hovering करेगा. आप इस समय अपने screen पे mission operation complex में बैठे, सभी माननेगड़ों को देख सकते हैं, जो की बहुत ही उत्सुकता के साथ telemetry data को देख रहे हैं. अभी हम लोग power descent सुरू होने से just कुछ ही पल दूर हैं. power descent सुरू होने में लगभग लगभग 30 सेकेंड ही बचा है, और हमको इस सारे data mission operation complex room में, IDSN 32 के द्वारा जो की लागातार lander के connection में बना हुआ है, प्रदान कर रहा है. Dear viewers, the pivotal power descent has begun and the lander module is propelling towards the moon's surface along the intended trajectory. जी हाँ, अब हम अब देख सकते हैं, रफ ब्रेकिंग फेस की सुर्वात हो चुकी है. During this rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1,680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers at the end of rough braking, all this in the duration of 690 seconds or 11.5 minutes. Currently, the laser inertial reference and accelerometer package, Liraap, is aiding in the navigation. जी हाँ, अभ ही आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि lander अब तक कुल 191 km होरिजेंटल दिसा में चल चुका है, और अभी तक इसकी विलोस्टी लगभग 31 km बनी हुई है. The lander module has travelled a distance of approximately 228 kilometers. The complete downrange that will be travelled during this phase shall be nearly 713.5 kilometers. जी हाँ, खुल 745 km के इस rough breaking phase में आप देख सकते हैं, कि हम लोग लगभग लगभग अपनी यात्रा 20% complete कर चुके हैं. Power Descent की यह सुरुवात हम कह सकते की बहुत ही सटीक और सधी हुई है, जिसमें lander अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से घटा रहा है. The altitude of the lander module will reduce from 7.4 kilometers to 6.8 kilometers during the next phase which is going to be the attitude hold phase. We can currently see that the altitude of the lander module is nearly 31 kilometers. RUCC, अभी हम इस ground trace को देखते हुए कह सकते हैं, कि रफ ब्रेकिन फेस की सुरुवात बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है. आप यह देख सकती हैं, कि जो भी प्रोजेक्टेट ground trace है, उसी पे अपना lander module आगे चलते हुए बढ़ रहा है. अभी तक यह देखा जा सकता है, कि lander module लगभग लगभग 370 km, 36 दिसा में चल चुका है. The mission operations team is analyzing the data. We can all see the seriousness and the concentration with which each and every parameter of the lander module is being analyzed. The performance so far seems to be nominal. जी आरुसी. During the entire descent, there is no ground intervention as the ALS has taken charge. The preparation for today's event had started nearly 48 hours before wherein various preselections and uplinking of parameters were done. We can see that the vertical velocity of the lander module has been brought down. It is continuously coming down. And the ALS had already been initiated one hour before the scheduled time of the power descent start. Following this, the throttle-label engine electronics module, the TEC-M, was switched on and lander was oriented to the favorable attitude. Yes, yes. You can see on the screen that the lander module, whose velocity of the velocity of 1680 meters per second was increased by 1150 meters per second. We can see that the current altitude is at the same time that the current velocity has been shown in the same way. Here we can tell you that the current altitude of the lander module is decreased. दिरे दिरे अब कम होता हुआ दिख रहा है और जो की expected भी है अभी हम बात करें current altitude की तो जो की 28.6 km के आसपास है आप screen पर ये भी देख सकते हैं चंद्रयांत्री lander imager display the lander imager is continuously giving is continuously taking photographs of the moon's surface and that is also being streamed here currently the horizontal velocity has been brought down and the distance traveled is 574 km the current altitude is 27 km as can be seen on the screen जी हां करीब करीब अपने आधे सफर को पूरा करते हुए इस रफ ब्रेकिंग फेज में lander बहुत ही आगे के तरफ बढ़ते हुए अपने उचाई को घटा रहा है अगर अब बात करें तो lander की उचाई चंद्रमा के सतह से लगभख 27 km से नीचे हो चुकी है करीब करीब 26.7 km के आसपास है The next phase after the rough braking phase is the attitude hold phase which will be for a duration of nearly 10 seconds The lander will be oriented such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon's surface At the end of this attitude hold phase, height measurement update to navigation system will be given from the laser and car band altimeters Currently we are in the middle of the rough braking phase जी हाँ, अगर हम ध्यान से देखे तो लगभख 8-8 minute की यात्रा के बाद Lander अपनी horizontal velocity को लगातार कम करते हुए अपनी अभिक्य उचाई के समय 24-24 km की उचाई प्राप्त कर चुका है अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि landing पूरी तरह से nominal है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि horizontal velocity लगातार कम होती हुई दिख रही है अपकड़ी अपनी तरहाँ प्राभ प्राप्त कर देख अफ्योग वर्यूद के लिवेति अप्राप्त कर चूरादे ョब्यूद को इंगें प्राप्त कर अबराप्त कर आक 27 वे अवे लिवेति जोफ कर देखू। जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं, कि लेंडर की होड़ाइब देख सकते हैं, लगभग लगभग साथ सो बीस मीटर परति सेकंड हो गई है, लगभग लगभग हम एका सकते हैं, कि 900 मीटर पर सेकंड विलोसिटी को कम किया जा चुका है, at the same time we can see the altitude of the lander is just 17.8 km from the moon surface which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase is phase ke baat hum jayenge towards the attitude hold phase where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters we can see the visualization of the lander module moving towards the moon's surface the current altitude is nearly 15.2 km and the distance traveled is 754 km we can also see the image that the lander imager camera has been providing ji haan, is rough breaking phase ke dauraan 800 newton ke 4-ho throttle engine apne karaya ko puri tarah se anjam de rahe hai after the rough breaking and the attitude hold phase we shall be having the fine breaking phase which will continue for nearly three minutes the whole phase is being driven by the autonomous landing sequencer and there is no intervention from ground hai haan, arusi, abhi aap aap ne screen pere dhek sakti hai ki ji jo current altitude hai chandrama kai sattah se lagberg lagbag ds kilometer ke aa s pass hai ji haan, hum aapne जी हाँ, हमारे प्रधान मंत्री जी, स्री नरिंद्र मुझी जी, हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफरीका के जुहानस बर्ग से जुड़ गए हैं जी हाँ, आपे देख सकते हैं, आइटीट्यूड होल फेस भी बहुत ही आसानी से लाइंडर फेस ने पार कर लिया है और अब फाइन ब्रेकिंग की सुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग 5.6 किलो मिटर है जो कि इस फेस के उपरांत लगभग लगभग 800 मिटर हो जाएगी एह पर अरशी से लाइंडर टांपराशिक प्रेंट इस काढआते हैं आपया टांटो मिटर हो जाएगी दिस लाइंडर मुट्ट्ट्राम ाहिंजर्ट प्रेंट सेट लगभग लगभग 15 इस प्रेंड हो टों यहां जा हो ढेक लया हैन। इस बाता है कि लगभग तीन मिनट के उपरान, लांडर की हाइट लगभग 800 मेटर वरतिकली होगी, और यहां पे, लांडर की होरिजनल विलोसिटी, वरतिकल विलोसिटी, इवन दाउनरेंज भी लगभग लगभग सुनने होगा. We can see the visual of the Lander module, and we can see that the downrange traveled is nearly 831 km. जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि Lander की उचाई अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 km से कम हो चुकी है. We are very close to the moon's surface, nearly 2.6 km as we can see. जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं, कि Lander की उचाई लगभग लगभग 1 km के आसपास है. जी हाँ, अब हम फाइन ब्रेकिंग वेस के एकदम करीब आचिके हैं, आप तालियों के गडगड़ाहट से सिंग सकते हैं कि हम लोगों ने तीसरे चरण को ही बहुत ही सखलता पुरवक हासिल कर लिया है. और अभी हम वर्टिकल डिसेंट फेज में आ चुके हैं, जिसकी सुरुवात भी बहुत ही अच्छे डंग से हो चुकी है. पुकी हम अच्छे अ कि अस्टेवक बहुत हैं, । तिल रग भान आप लुकी हैं, वे रटिकल डेसेंट ने अस्टेजा हैं, जिसेंट लॉटार में युट्छी में विड हैं, अब्टित आर चुकी हैं, जिसे हैं, पुझे दिसेंट घ्टेर झाह में अट युट ते रह जी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लैंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट ऊपर हैं और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है इस इस स्थेज के दोरान लगभग 150 मीटर के उचाई पे लोरिं करेगा We are above the landing site, the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun its descent towards the landing site जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पतनिधारित किया गया है लैंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताप से जी हाँ आप इस तालियो के गडगड़ा हट को सुन सकते हैं जो कि सेकेंड हाइरिक फेस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे बैग्यानिकों के द्वारा की जा रहे हैं जी हाँ अगर फिर से ध्यान से देखें तो आल्टीटुट पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं अभी हाँ पे देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग 75 मीटर के आसपास बची हुई है currently only two engines are now being fired and we are nearly at zero velocity vertical and horizontal. We were hovering and now we are approaching the moon's surface. We can see the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi Ji who is here to encourage us and he is critically looking at the visuals. People are applauding. Let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman Isro Shri S. Somnath The hard work of the entire community has come to fruition. The entire Isro community has come to fruition. I request I request our Honorable Prime Minister to address us and bless us. Thank you, sir. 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 and I ask you such a आज़ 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 नए भारत के आज़ एक्षान नए भारत के जैगोश का है एक्षान मुस्किलों के महासागर को पार करने का है एक्षान जीत के चंद्रपथ पर चलने का है एक्षान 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 एक्षो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है एक्षान भारत में नई उर्जा नया विश्वास नई चेतना का है एक्षान भारत के उदैमान भाग्य के अहवान का है अम्रत काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अम्रत बर्सा हुई है हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा इंडिया इज नाव अन दमून आज हम अंतरिक्ष में मय भारत की नई उडान के साक्षी बने है साथियों मैं इस समय ब्रिक्ष समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफरीका मैं हूँ लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महा भियान पर भी लगा हुआ था नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्न में डूब गया है हर गर में उत्सव शुरू हो गया है रदे से मैं भी अपने देश वाच्चियों के साथ अपने परिवार्जनों के साथ इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ मैं टीम चंद्रियान को इसरो को और देश के सभी वैज्यानिकों को जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनों ने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्रम किया है उच्चा उमंग आनंद और भावुक्ता से भरे इस अधभुत पल के लिए मैं एक सो चालीस करोर देश वाचियों को भी कोटी कोटी बढ़ाईया देता हूँ मेरे परिवार जनों हमारे वैज्यानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी दुरू पर पहुँचा है जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिठक बदल जाएंगे कथानक भी बदल जाएंगे और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी भारत में तो हम सभी लोग धर्ती को मा कहते हैं और चांद को मामा बुलाते हैं कभी कहा जाता था चंदा मामा बहुत दूर के हैं चंदा मामा बहुत दूर के हैं अजया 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 टूर के लिए अजया खूर अजया आजु को करूर में जया राइगास India's successful moon mission is not just India's alone. This is a year in which the world is witnessing India's G20 presidency. Our approach of one earth, one family, one future is resonating across the globe. So, this human-centric approach that we present and that we represent has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों, चंद्रयान महाभियान के युपलब्दी, भारत की उडान को चंद्रमा की कख्षाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ परखेंगे और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांख्षी लक्षत ताई किये हैं. जन्द ही सूर्य के विश्तरित अध्यन के लिए इस रो आदित्य एलवन मीशन लॉंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है. गगनियान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काई नौर्द लिमेट. साथियों, साइन्स और टेकनलोजी देश के उजवल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा. ये दिन हम सभी को एक उजवल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा. ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा. ये दिन इस बात का प्रतीख है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है. एक बार फिर देश के सभी वैज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के इमिशन के लिए धेरो शुब कामनाएं. बहुत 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 दिएएगा. बहुत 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 बदो. कि अ कि अ कि अ कि अ जान्य है ंच प्रफ़ और जौटान पर जूझ इस ुछास्थ and let me take this opportunity to thank the people behind this mission the project director of Chandrayaan 3, he is here Veera Mutuvel, congratulations to you the associate director, Elpina and the mission operations director, Srikant and the satellite was built at your Rahu Satellite Centre Sankar and the director it's a great moment of happiness on behalf of team it gives me immense satisfaction on achieving this goal as a project director of this mission the entire mission, the entire mission operations right from launch till landing happened flawlessly as per the timeline and we became the fourth country to land to demonstrate the soft landing onto the moon surface and we became the first country to go near to the south pole of the moon I take this opportunity to thank navigation guidance and control team, propulsion team, sensors team and all the mainframe subsystems team who have brought success to this mission I also take the opportunity to thank the critical operations review committee for thoroughly reviewing the mission operations right from launch till this date the target was on spot because of the review process I also thank the ISRO IR management right from chairman ISRO, director URSE and all the centre directors and IR ISRO officials and finally my thanks to the Chandrayaan 3 project executives spread across the ISRO centres, thank you mission director Srikant it gives me an immense pleasure to be part of Chandrayaan 3 and acting as mission director I would like to thank each and every team member who has supported in carrying out all the mission operations flawlessly and I would like to thank my senior management chairman ISRO, director URSE, my senior colleagues and my team members for carrying out and supporting all the things in a carrying out in a proper way thank you very much Associate project director Kalpana good evening to all this will remain the most memorable and the happiest moment for all of us for our team Chandrayaan 3 we have achieved we have achieved our goal flawlessly from the day we started rebuilding our spacecraft after Chandrayaan 2 experience it has been breathe in breathe out Chandrayaan 3 for our team and starting from the reconfiguration to all the special tests and the simulations we have conducted meticulously and this has been possible only because of our immense effort from our Chandrayaan 3 team and of course with the with the guidance with the guidance from our chairman ISRO, our directors and all our experts with all this it has been possible thank you one and all thank you for all the minutest help which has been provided from all the areas of departments thank you, thank you Chandrayaan 3 is a result of the work done by thousands of scientists, engineers, our staff and industries and support team across ISRO and other places, other institutions and Shankaran has been the lead of the centre which integrated all of these efforts for the last so many years so I request him to speak on behalf of all of you thank you thank you very much for the affection that has been displayed today now today we have achieved what we set out to achieve in 2019 it was delayed by about 4 years but we have done it when Chandrayaan 3 was launched after the separation of the spacecraft from launch vehicle I said I will speak the rest of the things after the soft landing so here I will take couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team when I say project team it is not just only the project director and associate project director of course they are the face of the project they have been living, sleeping, eating, breathing Chandrayaan for the last 4 years they have been supported by such a large number of people particularly in the navigation, guidance and control area, propulsion system this area, the amount of effort that has been put by people the number of simulations that have been done the number of reviews they have gone through the amount of criticism they faced and overcome that it is as a person who has been watching this for the last 4 years along with them my heart feels my heart goes out for them the amount of effort is tremendous that is what Israel is all about that is what our organization has taught us to do now today this success has put us even more higher responsibility as the Honorable Prime Minister was telling because we have set the bar now so high nothing nothing less than spectacular than this is going to be inspiring for any of us in the future so as the Honorable Prime Minister mentioned we will be now looking at putting the man in space putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars work on all these activities are going on for a few years and this success today will inspire us and will spur us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again thank you very much for for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission encouraged us intentionally or unintentionally helped us in all for every one of you a big thank you because even even a casual remark an unintended point can can help a person who is striving to reach a goal it the person who is making that remark may not have meant it that way but sometimes it can ignite a that's why I said that even unintended help is is very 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 welcome and we are very very thankful for that thank you Team Isro for supporting all of us the amount of affection we received when this mission came into this final stage the number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful the amount in fact I was not that much confident because we have seen couple of times issues because I know very well as a as a person who has been doing in this in this domain for 36 years I know there are thousands of things any of that could can anytime go wrong and derail but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so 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 happy to see this effort and they want us to succeed it is not that we are they know that we are going to succeed the people want us to succeed so thank you very much for everyone for your love and affection we will continue to do our best and make our flag fly ISRO's as well as India's flag fly high thank you very much honorable honorable prime minister called me and conveyed his greetings to each one of you you and your family for the wonderful work you did in ISRO so thanks thanks to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing I think that's a great word of you know comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days who wanted this success to happen in ISRO I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years I want to specifically thank some senior people who have been standing with us especially the name of Kiran Kumar sir and Mr. Kamala Akar Shri Kotesha Rao they have been helping so much they were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes and of course this is not the work of us alone this is a work of a generation of ISRO leadership and ISRO scientists and this is a journey we started in Chandrayaan 1 continued in Chandrayaan 2 and Chandrayaan 2 craft is still working and doing lot of communication work with us and all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3 and this is an incremental progress and definitely a great huge one it is and thank you so much for all the support and work that you have done and thank you for coming to somebody and we will continue to support every 24-hour and trust you very much these people you get to the Clamp we will continue to support us they will continue to support the leading時候 तस्वीरें जो आप देख रहे थे इसरों से आप आपने देखा कि किस तरह से चंद्रियान 3 की सफल लैंडिंग के साथ में ही एक उतसा का आनंद का जो वातावरंड देखा वो सिर्फ यहीं तक नहीं था बलकि पूरे देश भर में है और पूरा देश आज उल्लसित है संदेथ है और एसे मौके पर राश्रुपदी द्रापदी मुर्मुने एक संदेश